हेलो दोस्तों, आज की इस क्लास में हम पढ़ेंगे कक्षा बारह मैथ की प्रश्नावली पाँच दशमलव एक का सवाल नंबर तीन। तो आइए शुरू करते हैं अपना सवाल नंबर तीन। तो दोस्तों तीन नंबर सवाल है कि निम्नलिखित फलनों के सातत्य की जांच करो। कि निम्नलिखित निम्नलिखित फलनों के के सातत्य की जांच करो जांच करो। और इसमें तीसरे का पहला जिसे ए लिखा है, ए हमारा एफ एक्स बराबर एक्स माइनस पाँच। अब यहाँ पर हमें जो ये फलन है इनमें इनके सातत्य की जांच करनी है, अर्थात कि ये फलन सतत है या नहीं है। तो हमें सवाल नंबर एक व सवाल नंबर दो में भी यही था कि सातत्य की जांच करो, लेकिन वहाँ पर हमें मान दिया गया था कि x बराबर पाँच पर करो, x बराबर छः पर करो, x बराबर एक पर करो। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पर हमें कोई मान नहीं दिया गया है, जैसे x बराबर पाँच पर सातत्य की जांच करो, इस प्रकार कोई मान नहीं दिया गया है। हमें सिर्फ इतना बोला गया है कि निम्नलिखित फलनों के सातत्य की जांच करो और फलन दिया गया है एफ एक्स बराबर एक्स माइनस पाँच। तो हमें यहाँ पर कोई निश्चित मान नहीं दिया गया है, इसलिए हम सभी वास्तविक संख्याओं के लिए जांच करेंगे। तो सभी वास्तविक संख्याओं के लिए जांच करेंगे तो लिखते हैं इसका हल। अब लिखेंगे माना माना ए कोई संख्या है और यह बिलोंग करती है आर से। आर का मतलब होता है वास्तविक संख्याएं, वास्तविक संख्याएं। तो हम यहाँ पर अब सभी वास्तविक संख्याओं के लिए जांच करेंगे। तो यहाँ पर मान लेते हैं कि ए ए कोई संख्या है वो वास्तविक संख्याओं से बिलोंग करती है। तो अब हम ए पर इसके सातत्य की जांच करेंगे। तो लिखेंगे इसलिए x बराबर ए पर, यानी x की जगह रखेंगे अब a, क्योंकि हम अब a पर जांच कर रहे हैं। तो तो हम जानते हैं कि सातत्य के लिए सबसे पहले क्या करते हैं कि फलन का मान निकालते हैं, फिर सीमा निकालते हैं। अगर दोनों बराबर आ जाते हैं तो वह संतत होता है, अन्यथा नहीं होता। तो सबसे पहले तो x बराबर a पर फलन का मान निकालेंगे, यानी एफ ए। तो यहाँ पर ये तो एफ ए हो जाएगा हमारा, अब x की जगह रख देंगे a, तो ये हो जाएगा a minus पाँच, यानी a पर फलन का मान हो गया हमारे पास a minus पाँच। अब हम फलन की सीमा चेक चेक करेंगे तो लिखेंगे x बराबर a पर a पर फलन की फलन की सीमा। तो सीमा होती है हमारी लिमिट x tends to, हम a पर जांच करें तो a F x, तो ये हो जाएगी limit x tends to a, फलन है हमारा x minus पाँच, तो x की जगह रख देंगे a, तो a minus पाँच। तो हम देख देखते हैं कि x बराबर a पर जो फलन का मान है और फलन की सीमा है दोनों बराबर आ रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि जो फलन है वो सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा। तो लिखेंगे चूंकि यहाँ x बराबर a, जहाँ पर a belong करता है r से यानी वास्तविक संख्याओं से, पर फलन का मान व सीमा बराबर है, अतः अतः दिया गया फलन दिया गया फलन सभी वास्तविक संख्याओं सभी वास्तविक संख्याओं पर संतत होगा। तो इस प्रकार यह फलन सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा। अब आता है तीसरे का दूसरा, और दूसरा हमारा एफ एक्स बराबर एक बटे एक्स माइनस पाँच और एक्स बराबर नहीं होगा हमारा पाँच, क्योंकि जब एक्स बराबर पाँच हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा पाँच माइनस पाँच यानी शून्य, तो एक बटा शून्य। और हम जानते हैं कि जब किसी भी संख्या के बट्टा में या भाग में शून्य आ जाता है तो उसका मतलब होता है अनंत। तो यहाँ पर x बराबर पाँच नहीं हो सकता। तो हमें जांच करनी है सातत्य की। तो सबसे पहले तो लिखते हैं इसका हल। तो यहाँ पर हमें कोई निश्चित बिंदु नहीं दिया गया, जैसे x बराबर पाँच छः, तो हम मानेंगे माना पहले सवाल की तरह मानेंगे माना a जो बिलोंग करता है हमारे सभी वास्तविक संख्याओं से, इसलिए x बराबर a पर, तो x बराबर a पर फलन का मान यानी एफ ए, तो ये हो जाएगा हमारे पास एक बट्टे ए माइनस पाँच। तो x बराबर a पर फलन का मान आता है हमारे पास एक बट्टे ए माइनस पाँच। अब जांच करेंगे x बराबर a पर फलन की सीमा, तो लिखेंगे तथा x बराबर a पर फलन की सीमा। यहाँ पर हमने माना है कि माना a belong करता है r से, और यहाँ पर हमारा कि x बराबर पाँच नहीं रखते नहीं रख सकते, तो यहाँ पर r में से माइनस पाँच और होगा, माइनस पाँच, अर्थात इसका मतलब है कि a belong करता है r minus पाँच से, यानी r के अंदर वास्तविक संख्याओं के अंदर पाँच शामिल नहीं है यहाँ पर। तो यहाँ पर a belong करता है हमारा r minus पाँच से, यहाँ पर तो यहाँ पर हमारा कि x बराबर a पर फलन की सीमा, तो सीमा हो जाएगी हमारी limit x tends to a f x, limit x tends to a f x है हमारे पास एक बट्टे एक्स माइनस पाँच, तो x की जगह रख देंगे a, तो ये जगह a एक बट्टे ए माइनस पाँच। तो यहाँ पर देखते हैं कि जो हमारा x बराबर a पर जो फलन का मान है और फलन की सीमा है दोनों बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि जो फलन है वो वो सभी वास्तविक संख्याओं तो नहीं कह सकते, लेकिन पाँच को छोड़कर सभी वास्तविक संख्याओं पर सतत है। तो लिखेंगे चूंकि यहाँ x बराबर a पर फलन का मान व सीमा बराबर है, अतः अतः दिया गया फलन दिया गया फलन आर माइनस पाँच यानी पाँच को छोड़कर सभी वास्तविक संख्याओं पर संतत है। तो इस प्रकार दिया गया फलन पाँच को छोड़ छोड़कर सभी वास्तविक संख्याओं पर संतत होगा। तो ये था हमारा सवाल नंबर तीन का दूसरा पॉइंट। तो सी है हमारे पास एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बट्टे एक्स प्लस पाँच, जहाँ पर एक्स बराबर नहीं रख सकते माइनस का पाँच, क्योंकि जब माइनस का पाँच रखेंगे तो ये हो जाएगा हमारा अनंत, तो अनंत का कोई मान नहीं होता, तो यहाँ पर एक्स बराबर पाँच माइनस पाँच नहीं रख सकते। तो सबसे पहले तो लिखते हैं इसका हल। अब हमें जांच करनी है सांतत्य की। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें कोई मान नहीं दिया गया, तो पहले वह दूसरी की तरह ही मानेंगे। माना माना ए बिलोंग करता है आर माइनस पाँच से, माइनस माइनस पाँच से, यानी वास्तविक संख्याओं के अंदर माइनस पाँच शामिल नहीं करेंगे यहाँ पर। तो माना ए बिलोंग करता है आर माइनस माइनस पाँच से, इसलिए x बराबर ए पर फलन का मान तो एफ ए हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पर x की जगह रख देंगे ए, तो यह हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस पच्चीस बट्टे ए प्लस पाँच। तो यहाँ पर थोड़ा सरल करेंगे तो यह हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस पच्चीस, पच्चीस को लिख देंगे हम पाँच का स्क्वायर बट्टे में हमारा ए प्लस पाँच। अब ये बन गया हमारा सूत्र A square minus B square का, तो ये बन जाएगा हमारा ए प्लस बी, यहाँ पर बी की जगह हमारा पाँच इंटू ए माइनस बी, और यहाँ पर बी की जगह पाँच बट्टे में हमारा ए प्लस पाँच। तो यहाँ पर ए प्लस पाँच से तो ए प्लस पाँच कट गया और बच गया हमारे पास ए माइनस पाँच, यानी जो x बराबर ए पर फलन का मान आ रहा है वो है ए माइनस पाँच। अब अब ज्ञात करेंगे इसकी सीमा, तो लिखेंगे x बराबर ए पर फलन की सीमा, फलन की सीमा, तो सीमा हो जाएगी हमारी limit x tends to a f x limit X tends to a f x है हमारे पास एक्स स्क्वेयर माइनस पच्चीस बट्टे एक्स प्लस पाँच। तो उसी तरह एक्स की जगह रख देंगे यहाँ पर ए, ए स्क्वेयर माइनस पच्चीस बट्टे ए प्लस पाँच। तो इसी प्रकार जब इसको हल करेंगे तो यह जगह हमारे पास ए माइनस पाँच। तो हम देखते हैं कि यहाँ पर x बराबर ए पर जो फलन का मान है और फलन की सीमा है दोनों बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि यह फलन x बराबर ए पर क्या होगा, सतत होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि यहाँ यहाँ x बराबर ए पर फलन का मान व सीमा बराबर है, अतः अतः दिया गया फलन दिया गया फलन आर माइनस माइनस पाँच पर सतत है, यानी माइनस पाँच को छोड़कर सभी वास्तविक संख्याओं पर क्या होगा, सतत होगा। तो ये था हमारा सवाल नंबर तीन का तीसरा पॉइंट। अब आता है सवाल नंबर तीन का लास्ट पॉइंट, और लास्ट हमारा एफ एक्स बराबर मापांक के अंदर एक्स माइनस पाँच। तो लिखते हैं इसका हल। तो उसी प्रकार मानेंगे, माना ए बिलोंग करता है वास्तविक संख्याओं से, इसलिए x बराबर ए पर फलन का मान यानी एफ ए, तो ये जगह हमारा x की जगह रख देंगे ए माइनस ये जगह पाँच, तो x बराबर ए पर फलन का मान आ गया हमारे पास मापांक के अंदर ए माइनस पाँच। अब जांच करेंगे सीमा, तो लिखेंगे x बराबर ए पर फलन की सीमा, तो सीमा जांच करेंगे, सॉरी सीमा ज्ञात करेंगे। तो सीमा होती है हमारी limit x tends to a f x, क्योंकि यहाँ पर हम ए पर जांच ए पर ज्ञात करें तो यहाँ पर ए लिखेंगे, अगर यहाँ पर पाँच पर ज्ञात करते हैं तो यहाँ पर पाँच लिखते हैं, अगर छः पर ज्ञात करते हैं तो यहाँ पर छः लिखते हैं, यानी और यहाँ पर हम x पर जांच करें तो यहाँ पर x लिखते हैं, अगर हम y पर जांच करते यानी यहाँ पर x की जगह y होता तो यहाँ पर y लिखते। तो इस प्रकार लिखी जाती है हमारी लिमिट एफ एक्स। तो ये हो जाएगा limit x tends to a f x की जगह है हमारा x minus पाँच का मापांक, तो x की जगह कर देंगे a, तो a minus पाँच। तो हम देखते हैं कि जो फलन का मान है वो फलन की सीमा है दोनों बराबर है, तो हम कह सकते हैं कि जो फलन होगा वो x बराबर सॉरी सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा। तो लिखेंगे चूंकि यहाँ X बराबर ए पर फलन का मान व सीमा बराबर है x बराबर ए पर, जहाँ पर ए बिलोंग करता है आर से, सीमा बराबर है, इसलिए दिया गया फलन दिया गया फलन सभी वास्तविक सभी वास्तविक संख्याओं यानी आर पर संतत होगा। तो इस प्रकार ये था हमारा प्रश्नावली पाँच दशमलव एक का सवाल नंबर तीन।